नमस्कार दोस्तों, मैं भाविनी मिश्रा अपने चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करती हूँ। आशा करती हूँ आप सब स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। इस वीडियो में मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ कि nirjala ekadashi का व्रत कब रहना है। थोड़ी सी कंफ्यूजन की स्थिति है तो उन उस कंफ्यूजन को दूर करेंगे। इक्कीस को रहना है या बीस को रहना है, इसको लेके काफ़ी कंफ्यूजन की स्थिति है तो वो बात करेंगे हम। साथ में बताऊंगी कि nirjala ekadashi का महत्व क्या है, पूजा विधि क्या है और साथ में vrat katha शेयर करूंगी, तो वीडियो के साथ बनी रहिएगा। ज्येष्ठ मास का विशेष धार्मिक महत्व शास्त्रों में बताया गया है। हिंदू कैलेंडर के अनुसार ज्येष्ठ मास को तीसरा मास माना गया है। इस मास में सूर्य की सीधी किरणें धरती पर पड़ती हैं, जिस कारण दिन बड़ा और रात छोटी होती है। ज्येष्ठ मास में दिन बड़ा होने के कारण ही इसे ज्येष्ठ मास कहा जाता है। कहीं कहीं इसे जेठ के नाम से भी जाना जाता है। पंचांग के अनुसार ज्येष्ठ मास की शुक्ल पक्ष की एकादशी को nirjala ekadashi कहा जाता है। nirjala ekadashi का व्रत रखकर भगवान विष्णु की विशेष पूजा अर्चना की जाती है। अब मैं आपको बताती हूँ कि nirjala ekadashi का महत्व क्या है। एकादशी के व्रत में सभी व्रतों में श्रेष्ठ माना जाता है nirjala ekadashi का व्रत। एकादशी व्रतों में nirjala ekadashi vrat सबसे ज़्यादा श्रेष्ठ माना गया है। आप कोई भी व्रत नहीं रह रहे हैं एकादशी का, लेकिन अगर आप nirjala ekadashi का व्रत रहते हैं तो उसे आप उसमें आपको सभी एकादशियों के जो फल मिलते हैं उसके बराबर पुण्य की प्राप्ति होती है। nirjala ekadashi vrat को सबसे कठिन व्रत भी कहा जाता है। अन्न और जल का त्याग कर इस व्रत को पूर्ण करना होता है। निर्जल व्रत रहना होता है। चौबीस घंटे का निर्जला व्रत होता है। मान्यता है कि जो भी इस व्रत को विधि पूर्वक पूर्ण करता है उसके जीवन में हमेशा सुख, शांति और समृद्धि बनी रहती है। अब मैं आपको बताती हूँ कि nirjala ekadashi vrat की पूजा विधि क्या है। तो एकादशी व्रत के दिन सुबह सुबह उठकर स्नान करना चाहिए, स्वच्छ कपड़े पहनने चाहिए, फिर संकल्प करना चाहिए। आपके पूजा के जो भी मंदिर है उस पर एक चौकी बिछानी चाहिए, उस पर पीले रंग का वस्त्र बिछाना चाहिए, उस पर विष्णु भगवान की फ़ोटो या प्रतिमा स्थापित करनी चाहिए। उसके बाद जो भी पूजा अर्चना है आपको वो करनी है। पूजा में अगर आप कोई मीठी चीज़ है उसको भोग लगाना चाहिए, पीले रंग का फल चढ़ाना चाहिए। मौसम के अनुसार जैसे कि इस समय आम है, आप आम, केला इस तरह से फल चढ़ा सकते हैं। पूजा में तुलसी ज़रूर शामिल करें, पीले रंग का वस्त्र पहनाएं भगवान विष्णु को और कुमकुम हल्दी का तिलक लगाएं। अक्षत नहीं चढ़ाना चाहिए चावल का, ऐसा मान्यता है। और nirjala ekadashi है या एक आप निर्जल व्रत रहते हैं लेकिन घर के जो सदस्य व्रत नहीं रह रहे हैं उन्हें भी चावल नहीं खाना चाहिए इस व्रत में, एकादशी के व्रत में। तो इस बात का भी विशेष ध्यान देना चाहिए। पूजा में पीले अगर फूल मिल पाए तो वो अर्पित करना चाहिए। इस दिन पीली चीज़ का आप प्रयोग करें, अगर हो सके तो पीले रंग का कोई भी प्रसाद बनाकर उसे भगवान विष्णु को अर्पित करें, क्योंकि भगवान विष्णु को पीला रंग अति प्रिय है। पूजा अर्चना करें, विष्णु nirjala ekadashi की व्रत कथा पढ़ें, उसके बाद आरती करें और आप जो जाप कर सकते हैं जाप कर सकते हैं, विष्णु सहस्त्र नाम का जाप कर सकते हैं, ओम नमो भगवते वासुदेवाय का जाप करते रहना है आपको। उस दिन किस जो व्रत के दिन आपको किसी की का अपमान नहीं करना है, सबको खुश रखना है, इस बात का आपको विशेष ध्यान देना है। अब मैं आपको बताने जा रही हूँ कि nirjala ekadashi vrat का शुभ मुहूर्त क्या है। तो nirjala ekadashi का व्रत कोई भी कंफ्यूजन ना रखिएगा, उदया तिथि के हिसाब से nirjala ekadashi का व्रत इक्कीस जून दो हज़ार इक्कीस को रखा जाएगा। एकादशी जो तिथि है वह प्रारंभ होगी बीस जून को रविवार को शाम चार बजकर इक्कीस मिनट से शुरू होगी, मतलब शाम को शुरू हो रही है। तो उदया तिथि के हिसाब से हम व्रत इक्कीस जून को रखेंगे। कोई भी कंफ्यूजन और संशय मन में ना लाइएगा कि बीस जून को व्रत रखना है। उदया तिथि के हिसाब से हम इक्कीस जून को ही व्रत रखेंगे। एकादशी तिथि समाप्त होगी इक्कीस जून सोमवार को दोपहर एक बजकर इकतीस मिनट पर समाप्त हो जाएगी, लेकिन उदया तिथि के हिसाब से हम व्रत जो है इक्कीस को ही रखेंगे। लेकिन आपको जो व्रत का पारण करना है वह बाईस जून को सोमवार को सुबह पाँच बजकर तेरह मिनट से लेके आठ बजकर एक मिनट के बीच में आपको पारण कर लेना है, व्रत का पारण कर लेना है। पारण करने की भी मैं आपको विधि बताती हूँ। पारण करते समय आपको सुबह उठ के स्नान करके स्वच्छ कपड़े पहनने हैं। जहाँ पे आपने पूजा करी थी वहाँ पे आप फिर से आरती, धूप दीप, नैवेद्य आरती आप चढ़ाएँ, कोई भी चीज़ भोग में लगाएँ और उसमें तुलसी दल डाल के भगवान को भोग अर्पित करें। फिर उसी भोग से आप उस व्रत का पारण करें, अपने एकादशी व्रत का पारण करें। अब मैं आपको बताने जा रही हूँ कि nirjala ekadashi की कथा क्या है, vrat katha क्या है, जिसे ज़रूर सुनना चाहिए एकादशी व्रत के दिन। कहते हैं कि एक बार भीमसेन ने व्यास जी को कहा कि वो भूखे नहीं रह सकते, वो दान कर सकते हैं, भक्ति और भगवान की विधि विधान से पूजा कर सकते हैं, लेकिन एक समय भी बिना भोजन किए रहना उनके लिए मुमकिन नहीं है, लिहाजा उनके लिए व्रत करना संभव नहीं है। ऐसे में उन्हें कोई ऐसा व्रत बताइए जो सिर्फ एक बार करने से साल भर के व्रतों का फल उन्हें मिल जाए। तब व्यास जी ने उन्हें ज्येष्ठ मास माह की शुक्ल पक्ष की nirjala ekadashi के बारे में बताया था। वृषभ और मिथुन की संक्रांति के बीच आने वाले इस एकादशी व्रत पर अन्न ही नहीं बल्कि जल की एक बूंद भी ग्रहण करना वर्जित माना गया है। लेकिन ये कठिन व्रत अगर कोई मनुष्य करे तो सभी पापों से उसकी मुक्ति मिल जाती है।
घर धन धान्य से परिपूर्ण रहता है। एकादशी तिथि से लेकर द्वादशी तिथि के सूर्योदय तक यह व्रत चलता है। इसके बाद आप व्रत का पारण कर सकते हैं। तो nirjala ekadashi से जुड़ी ये व्रत कथा है छोटी सी, आप इसे कथा को अपनी पूजा में ज़रूर शामिल करें, कथा ज़रूर सुने और जो भी बड़े बुजुर्ग हैं उनका आशीर्वाद लें। तो ये थी nirjala ekadashi vrat katha की संपूर्ण जानकारी। आशा करती हूँ आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। बहुत बहुत धन्यवाद ये वीडियो देखने के लिए।